Good morning my dear friends, welcome back to my channel. Friends, आज गोवर्धन पूजा है और गोवर्धन पूजा की आप सभी को दिल से हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगी एक बहुत ही खूबसूरत Flowering plant, जिसे हम किस तरह से विंटर में उसकी केयर करें, आज उसी टॉपिक पर बात करूंगी। तो उससे पहले मेरे गार्डन के कुछ plant और फ्लावर्स देख लीजिए कि किस हालात में मेरा गार्डन अभी इस समय है, और वीडियो भी कंटिन्यू नहीं कर पा रही हूँ मैं। तो अब देखिए, कोशिश करूँगी कि आप लोगों को कंटिन्यू वीडियो दिखा सकूँ। और मेरे plant जैसे थे वैसे के वैसे ही हैं। आज कुछ मैं सफाई कर रही हूँ क्योंकि तबीयत अब ठीक हो गई है। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा कटिंग से मैंने ये plant तैयार किया है और इसमें आज दो फ्लावर आए हैं, पहले बार फ्लावरिंग किया है। तो कटिंग से मैंने आपको पता ही होगा बहुत सारे हिबिस्कस तैयार किए थे, सारे पिछले साल के हैं। और ये ललटाना, इसको भी मुझे अलग से रिपोर्ट करना पड़ेगा। और सेटिंग मैं नहीं कर पा रही हूँ, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में ही बताया है। उसका रीज़न है कि अब मैं दिवाली के बाद अपने घर की साफ़ सफाई करवा रही हूँ, पुताई करवाऊँगी, तो इसी वजह से मैं नया सेटअप तैयार नहीं कर रही हूँ, क्योंकि आपको पता होगा फ्रेंड्स कितनी मेहनत करनी पड़ती है। तो एक ही बार मेहनत करूँगी सोचा है, और तबीयत भी ठीक नहीं है, मतलब अभी ठीक हुई है और फिर से मेहनत करूँगी तो लगता है कहीं फिर तबीयत बिगड़ ना जाए, तो इससे अच्छा एक ही बार मेहनत करूँ ज़्यादा अच्छा होगा, तब तक मेरी तबीयत भी ठीक हो जाए रहेगी अच्छे से। तो देखिए सारे plant में बात करते करते बहुत सारे Flowering plant मैंने आपको दिखाए हैं जिसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और ये प्यारा हिबिस्कस, इस हिबिस्कस की तो मैं क्या कहूँ फ्रेंड्स, इतने ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है। और ये विंटर सीजन में ही मेरा plant जो है फ्लावरिंग करता है, येलो वाला। बाकी तो हर समय फ्लावरिंग करते रहते हैं। ये ललटाना, ललटाना के बीज है, देखें आप बीज से भी ग्रो कर सकते हैं ललटाना को। तो मैंने तो कटिंग से बहुत सारे plant तैयार कर लिए हैं, इस बार लगभग चार पाँच plant तैयार किए हैं। तो आज मैं जो टॉपिक पर बात करना जा रही हूँ फ्रेंड्स, वो है Euphorbia milli. और Euphorbia milli के मेरे पास ये डॉर्फ वैरायटी है, चार plant थे, लेकिन चार plant में दो ही plant बचे हैं, दो plant ख़राब हो गए। तो आप जब भी Euphorbia milli लाएँ फ्रेंड्स, तो उसकी कटिंग लेकर आप एक plant से ज़्यादा plant तैयार करिए। मैंने गलती यही की थी कि मैंने इन सारे plant को एक एक ही रखा था, और देखिए बिल्कुल ये पाँच इंच छः इंच के गमले में लगे हुए हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे गमले हैं और इनमें इनकी फ्लावरिंग बहुत अच्छी हो रही है। ये वाला जो है ये दूसरी वैरायटी का है, इसमें बंचेज में फ्लावर्स आते हैं, छोटे-छोटे फ्लावर्स होते हैं, बंचेज में होते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो इसे तो मैंने इसी साल ऐड किया है दोनों plant को, और जो मेरे पिछले साल के plant थे वो ख़राब हो गए। तो मैं आज केयर ही बताऊंगी, कटिंग वगैरह नहीं बताऊंगी किस तरह कटिंग लगेगी। तो इसकी केयर मैं विंटर में कैसे करती हूँ और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग कैसे ले रही हूँ, यही बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, Euphorbia milli के plant में आप वाटरिंग समय समय पर कीजिए, ओवर वाटरिंग बिल्कुल मत कीजिए।
क्योंकि इनको ज़्यादा ओवर वाटरिंग से ये plant ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि इनकी जो पत्तियाँ हैं ना और जो plant है वो सकुलेंट वैरायटी का plant है। इनकी पत्तियों में पानी रहता है, ये पानी को होल्ड करके रखता है अपनी पत्तियों में। और पानी तभी डालिए जब गमले की एक से डेढ़ इंच की मिट्टी जो है सूख जाए, तभी इनमें वाटरिंग कीजिए। और देखिए कितना प्यारा, कितना फ्लावरिंग कर रहा है। ये वाला जो plant है फ्रेंड्स, ये मेरा दूसरी वैरायटी का है। इसमें दो, एक ब्रांच में दो फ्लावर आते हैं। इस तरह के फ्लावर्स हैं और आपको दिखे रहे होंगे प्रिंटेड में है, डबल शेडेड कलर में है। बहुत प्यारा, बहुत ही खूबसूरत। और ऐसे लगता है फ्रेंड्स जो इनके फ्लावर है ना, इनके बीच में लगता है कि ओस की बूंद है, इस तरह से दिखाई देती है। पता नहीं कैमरे में ठीक दिख रहा है कि नहीं, लेकिन बहुत ही खूबसूरत लगते हैं इनके फ्लावर्स। Winter सीजन में मैं इनमें वाटरिंग बिल्कुल लगभग आठ दिन नौ दिन में मैं वाटरिंग करती हूँ, कंटिन्यू वाटरिंग नहीं करती हूँ और बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी करता है। ज़्यादा ओवर वाटरिंग से इनकी जो है ब्रांच वो है गल जाती है। फ्लावरिंग के लिए मैं हमेशा आपको बताते आई हूँ कि लिक्विड Fertilizer Winter सीजन में मैं यूज़ करती हूँ और पाउडर फॉर्म में भी यूज़ करती हूँ। तो अभी आप लिक्विड Fertilizer ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए सरसों खली, नीम खली और सीवीड ग्रेनुअल तीनों को मिलाकर आप तीन दिन तक भिगाकर रख दीजिए पानी में। और चौथे दिन फिर एक डिब्बा यदि आप एक मग पानी लेते हैं लिक्विड वाला, तो उसमें आप एक बाल्टी पानी में मिलाकर बिल्कुल पतला लिक्विड बना लीजिए और उसे आप इसे दे सकते हैं। एन पी के नाइनटीन नाइनटीन का स्प्रे भी कर सकते हैं और गमले में डाल भी सकते हैं लिक्विड, उससे भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। वैसे तो फ्रेंड्स Euphorbia milli को ज़्यादा Fertilizer देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप महीने में एक बार भी अगर Fertilizer देते हैं तो भी सफिशियंट है, ज़्यादा ये इसमें Fertilizer देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और Winter सीजन में देखिए मेरा plant कितनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। तो मैं इसकी कटिंग भी लगाऊंगी, तो किस तरह से इसकी कटिंग ग्रो होती है वो भी आपको बताऊंगी। तो अभी मैं फ़िलहाल इस तरह से इसकी केयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, और मैंने इसे बिल्कुल फुल सनलाइट में रखा है। इसमें कोई कीड़े वगैरह अटैक नहीं होते हैं, मिली बग्स वगैरह नहीं होते हैं, इसलिए ये plant जो है बहुत ही अच्छे से चल जाता है। अगर कोई gardening की शुरुआत करना चाहता है वो भी इस plant को लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती, बहुत आसानी से ग्रो होती है, कटिंग बहुत आसानी से लगती है और फ्लावरिंग के लिए भी आपको कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि जो gardening की शुरुआत करते हैं उनको ऐसे ही plant का चुनाव करना चाहिए जिसमें ज़्यादा झंझट ना हो और ज़्यादा ताम झाम या ज़्यादा Fertilizer देने की ज़रूरत मत पड़े, जिससे कि उनका मनोबल भी बढ़ेगा फ्रेंड्स और वो gardening में ज़्यादा इंटरेस्ट भी लेंगे। ऐसा मेरी सोच है भाई। तो इस तरह से मैं इनकी केयर कर रही हूँ। सिर्फ पानी का विशेष ध्यान दीजिए, एक महीने में एक बार Fertilizer दीजिए, बहुत अच्छे से चलेगा और फुल सनलाइट में रखिए।
तो बस फ्रेंड्स, विंटर में मैं अपने Euphorbia milli के plant की इतनी ही केयर कर रही हूँ। आशा करती हूँ आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और मेरे नए फ्रेंड्स जो मेरे वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। हालांकि मेरे वीडियो कंटिन्यू अभी नहीं आ पा रहा है, लेकिन अब आगे चलकर आपको कंटिन्यू मिलेगा। और देखिए कनेर इसमें आ, पहले बार फ्लावरिंग हो रहा है और इतने प्यारे लाइट पिंक कलर के इसमें फ्लावर्स आ रहे हैं, बहुत ही सुंदर है। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।